देखिए जो लोग कह रहे हैं कि स्री राम चेट मानस समाज को तोड़ने का काम करता है तो स्री राम चेट मानस समाज को तोड़ने का नहीं बलकि जोड़ने का काम करता है तोड़ने का काम तो वो कर रहे हैं जो कह रहे हैं कि स्रामचेश मानस तोड़ने का काम करता है समाज को तोड़ने का काम करते हैं समाज को तो वो लोग तोड़े नहीं है सब को एक जुट रहना चाहिए यह सिखाता है गामचेश मानस अब बताईए कि जो तुलसी दासी हैं लिखे हैं उनको अपने मन से लिखना है तो वो तो एक बात लिखे हैं किसी अराम मैं सब जग जानी करहूं प्रडामा जोरी जुग पानी जल चर थल चर नभ चर नाना जे जड चेतन जीव जहान वो कहें हैं कि मैं सब में भगवान को देखते हूँ पूरे जवत में जितने भी लोग हैं जितने भी जीव जन्तु हैं मैं सभी में मैं भगवान को देखते हुए भगवान की जाकी पाते हुए भगवान को देखते हुए और सभी को मैं प्रडाम करता हूँ अब बताएए जिनका जो ये सोच रहे हैं वो क्या समाज को तोड़ने का काम करेंगे जो ये कह रहे हैं वो समाज को तोड़ने का काम करेंगे वो तो लोगों के कल्याड के लिए ये रामचेत मानस लिखें क्या वो नारी का अपमान करेंगे जिनका ऐसा सोच हो ऐसा बिचार हो वो क्या समाज को तोड़ने का काम करेंगे वो तो स्री रामचेत मानस को लिख करके और समाज को समाज का कल्याड कर रहे हैं समाज को जोड़ने का काम कर रहे हैं और जहां तक बात रही उस चौपाई की कि जिस पर इतना बड़ा हंगामा कर दियें के वल ना समझे के वज़ा से इतना बड़ा हंगामा खड़ा कर दिये हैं और इसका अर्थ क्या हुआ और कौन किससे कह रहा है पहले यह जान यह फिर उसके बारे में बोली मैं आप लोग को बता रही हूं इसका आर्थ और कौन किस से कह रहा है देखी जब भगवान राम जो हैं समुंद्र पार नहीं कर पा रहे थे तो उन्होंने समुंद्र देर्था से हाथ जोड़ करके बिंति की कि है समुंद्र देर्था आप हमको मारवदे हमारी सेता लंका में फसी हुई है तो हमको मारवदे तीन दीन तक वैसे ही हाथ जोड़ करके खड़े रहे लेकिन समुंद्र देर्था तो कुछ नहीं समझे उन्हों मारवदे नहीं देमाने नहीं भगवान अब तीन दीन तक ऐसे खड़े रहे तो उनको क्रोध आया क्रोधित हो गए और बोले कि लक्षमर तुम हमारा धनुस बाड़ लाओ लक्षमर जी ले आये भगवान राम अगनी बार लगा दिए धनुस में ताम दिए और तब ही क्या हुआ बोले समुद्र देता तो प्रगट हो गए और बोले कि प्रभू हाद जोड़ ले बोले प्रभू हमको माफ करिए हमको छोड़ देजिए हमको छोड़ देजिए प्रभू हम सुख जाते तो ठीक रहता लेकिन हमारे अंदर जीव जन्तु है यह सुख जाएंगी तो क्या होगा प्रभू मैं अपने लिए नहीं का रहा हूं इन जीव जन्तु के लिए कह रहा इन लोगों के लिए क्रिपया हमको छोड़ देजिए भगवान राम बोले ठीक है छोड़ तो दूंगा लेकिन अभी अगनी बाड़ का करूं क्या किधर चलांग बोले मेरे उत्तर तरफ कुछ दुष्ट रहते हैं प्रभू आई पर छोड़ देजिए उनका संहार हो जाएगा उदुष्ट खत्म हो जाएगा भगवान ने उत्तर के तरफ बाड़ को छोड़ दिया सभी जितने भी वहाँ पर दुष्ट थे उन दुष्टों का संहार हो गया और वही शमद्र देवता भगवान राम से कह रहे हैं ये प्रभू राम आपने अच्छा किया कि हमको सिक्षा दंड़ दिया प्रभू आपने हमको हम पर बहुत बड़ा क्रिपा किया कि हमको सिक्षा दंड़ दिया प्रभू और वही समुद्र देवता कह रहे हैं कि धोल गवार सुद्र पसुनारी सकल तारना के अधिकारी धोल जो धोलक होता है उसको हम लोग ऐसे ही पिटेंगे तो फूट जाएगा न महराज नहीं तो अगर पीटने से बजता तब छोटा से छोटा बच्चा भी उसको बजा लेता कलाकारों के क्या जरूर पड़ती छोटा सा छोटा बच्चा भी वैसे ही हाथ से पीटे देता और गवार गवार जो है पहले समझे उसको कैसे समझाना है वो कैसे हमारे बातों को समझेगा और फिर उसको समझाईए और सुद्र जो सुद्र होता है सुद्र किसे कहते हैं सुद्र उसे कहते हैं जो चेतन होकर भी जड़ हो वैसे तो सुद्र आदरडी है क्योंकि हमारे सरीर में चार बर्ड है यह सिर है ब्राम्भड हाथ है छत्री पेट है बैस और पैर है सुद्र वैसे तो सुद्र आदरडी है क्योंकि कोई भी अपने से छोटा आता है तो पैर कोई प्रणाम करता है पैर चू करके क्योंकि वो सुद्र तीनों के भार को ले करके चलता है और पसू सभी के घर कुछ न कुछ होंगे न गाय भैस यह सब तो आप मान लेजे कभी गए गव माता के पास उनको बड़े प्यार से सहला रहे हैं कि उनको कहीं खुझली हुई या कुछ परिशान ने हुआ उन्होंने अपना सिर हिलाया कि आपको चुट लग गई आप मारने लग गई पहले अब जानिए कि उनको क्या हुआ है क्या कर्ष्ट है फिर कुछ कहिए कुछ कर्ष्ट होगा तभी तो वो सिर को हिलाई होंगी और नारी नारी तो जनी होती है लक्षमी स्वरूप होती है नाराइडी होती है जिस घर में नारी की पूजा नहीं होती वो घर तो नरक रहता है नरक के समान है और जिस घर में नारी की पूजा होती है नारी का समान होता है नारी का आदर होता है वो घर तो स्वर्ग के समान है सख़ तारना के यदिकारी और तारना जो है उसका मतलब इसका अर्थ ये है जानना तारना का मतलब मारना नहीं होता है बलकि जानना होता है पहले जानिये कि लोगों को क्या कर्ष्ट है उनको कैसे समझाना है वो कैसे समझेंगे फिर समझाइए जानिये तब कुछ बोली तारना का मतलब होता है जानना इसका अर्थ यही हुआ है इसलिए मैं सभी सनातनियों से निवेदन करना चाहती हूँ जो ऐसे बकवाश की बाते कर रहे हैं बीना जाने समझे बेकार की बाते कर रहे हैं लोगों को फसा रहे हैं ग्रंथों पर अंगली उठा रहे हैं तो उनके बहकावे में आप लोग मताईए और सरकार से भी मैं हाथ जोड़कर क्यों निवेदन करना चाहती हूं कि जो धर्म ग्रंथों पर अंगली उठा रहा है स्री राम चेत मानस पर भगवान राम पर भगवान कृष्ण पर अंगली उठा रहा है तो उसको उचिस सजा मिलने चाहिए कि क्योंकि बिना जाने समझे किसी के बारे में नहीं बुलना चाहिए तुलसी जी तो बड़े महान थे कि इन्होंने ये राम चेत मानस साधार भासा में लिखा कि लोगों का कल्यार हो इसके माध्यम से तो इस पर कोई अंगली न उठाए और अंगली उठाता है तो सरकार से मैं निवेदन करूंगी कि वो उचित उनको सजा दे उचित जंड दे राधे राधे जैश्री क्रिष्ण